हेलो बच्चों, आज इस वीडियो में क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे। So if given y, y क्या है, three x to five minus four x cube plus nine x minus six y करके दिया है। Find d y by d x करना है, डिफरेंशिएट करना है इधर। बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है, ठीक है। नाउ सोल्यूशन, पहला हमको एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला बताता हूँ। So d by d x x to n, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है। सो क्या आएगा, n into x to n minus one होगा, ठीक है। सो यही स्टैंडर्ड फॉर्मूला इधर यूज करना है, ठीक है। Now now differentiate, differentiate y with respect to x, x करना है, ठीक है। अभी ये क्या है, y become d y by d x हो जाएगा and right hand side is a d by d x three x to five. Direct भी कर सकते हैं इसको, अगर थोड़ा आसान मोस्ट स्टेप्स है तो इस तरह भी जा सकते हैं। Minus d by d x four x cube है plus d by d x third term nine x है minus d by d x six करके है, ठीक है। Now that is equal to, इधर क्या है, थ्री कांस्टेंट है, इसके साथ एक्स वेरिएबल भी है, इसलिए क्या करना है, थ्री को बाहर लेंगे। So d by d x x to five इस तरह लिखेंगे हम, ठीक है। माइनस इधर भी सेम ऐसे ही फोर बाहर लेंगे, डी बाय डी एक्स अंदर वेरिएबल लिखेंगे, एक्स क्यूब करके लिखेंगे। थर्ड टर्म में भी ऐसा, plus d by sorry nine बाहर लेंगे, nine into d by d x only x, minus इधर कुछ वेरिएबल नहीं है, सिक्स को लेंगे, so d by d x इधर वन बचेगा, ठीक है। नाउ इधर देखिए इन तीनों टर्म में यही फॉर्मूला अप्लाई होगा, that is equal to three into x to n, n के जगह में क्या है, फाइव है, इधर क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्मूला है। So five into x to five minus one होगा, ठीक है। सेकंड देखिए माइनस फोर, सेम यही फॉर्मूला इधर अप्लाई होगा, इधर इधर कर, अप्लाई कर, करना पड़ेगा, एन के जगह में थ्री है, three into x to three minus one है, ठीक है। Third term plus nine, x इधर एक्स है ना, इसका डिग्री वन होगा, ओके, यानी कि जगह में क्या है, वन है, इसलिए one into x s to one minus one इस तरह भी लिख सकते हैं। माइनस सिक्स, वन क्या है, कांस्टेंट है, अगर हम कांस्टेंट कांस्टेंट को डिफरेंशिएट किया तो हमको क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, इसलिए सिक्स इंटू जीरो, अगर हम डायरेक्ट जीरो लिखे भी चलेगा, ठीक है। नाउ अभी देखिए three into five fifteen, x s to five minus one four हो गया, ठीक है, माइनस ट्वेल्व है, twelve x s to three minus one x square हो गया, Plus nine into one nine, x to one minus one, x to zero, इधर क्या हो गया एक्स टू जीरो, उसका वैल्यू वन होता है। So nine into one is nine होगा, ये माइनस जीरो, मतलब d y by d x is equal to fifteen x to four minus twelve x square plus nine. अगर आप इसको और एक तरीका है, इसको डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। So d y by d x देखिए इधर, इधर मल्टीप्लाई कीजिए फिफ्टीन, ये कम कीजिए, यही टर्म आ गया। सेम इधर एक मल्टीप्लाई कीजिए माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो गया, यही टर्म है ना। बाद में सेम वन है ना, इधर मल्टीप्लाई कीजिए plus nine x to zero become nine, same आ गया ना। हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, डिटेल में गए तो इस तरह भी कर सकते हैं। अगर आप वीडियो पसंद है तो please subscribe, like and comments. अगर सब्सक्राइब किया तो आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। आपको दूसरी मैथमेटिक्स वीडियो चाहिए तो मेरे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाइए, आई बटन में भी कुछ लिंक्स है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स है। Thanks for watching.